बहुत ही मज़ेदार क्रिश्पी Mixed Vegetable पकोडे रड़ी हैं असलाम अरेकूम, आज मैं बनाने जारी हूं Mixed Vegetable पकोडे Mixed Vegetable पकोडे बनाने के लिए मैंने चन बारिक बारिक काट लिया है सबसे पहले हम इनको मिक्स कर लेते हैं फिर पकोडे प्राई करेंगे एक बहु लिया है, इसमें सबसे पहले हम वेजेटेबस टालते हैं, हाफ कॉप प्यास औट कर देंगे, उसली बारि कटा हुआ, एक लाचाइस का आलू बारि कटा हुआ, अट कर देंगे, हाफ कॉप घाजर और जाए, बारि कटा हुआ, बंगोबी, हाफ कउप, पालब, 1.5 cup, शीमला मिर्च, 1.5 cup, बारी कटी हुई, तीन गरीन चिली सेंगे, बारी कटी हुई, ठीक है, अब हम इसमें बेसन एड़ करेंगे, 1.5 cup, 1 and 1.5, अब हम इसमें साले आट करेंगे, 1 टीस्पून, पीसी हुई सुर्क मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून नमक, 1 टेबल स्पून जीरा, 1 टेबल स्पून पुटेजी डाल मिर्च, अब हाफ टीस्पून हम इसमें हल्दी बॉडर एड़ करेंगे, जिससे बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा, और इसमें हम 1 by 2 टीस्पून बेकिंग सोडा यानि मिठा सोडा इसमें एड़ करेंगे, अब हम इसको पानी डाल कर मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करेंगे, और मिक्स कर लेंगे, बहुत ही मज़ेदार पकोड़े बनते हैं असानी के साथ घर में बनाए जासकते हैं, जैसे आज कल सबजी का सीजन है और सारी वेजिटेबल्स घर में अवेलेबल होती है तो हम एजी लिए बना सकते हैं शाम में इविनिंग टाइम यह देखें यह बैटर रड़ी हो चुका है अब हम इसके पकोड़े प्राइब कर लेते हैं अब हम इसमें कोड़े डालना शुरू करते हैं फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे यही बया ओ मानस्काल प्राइब है यही कोड़े अब हलो का तका अंदाताे हैं यह जव्फिए आधाली आपिए हैं अब आइस साथ हम इने अलट देते हैं दोनों साइड से ताके गोल्डन ब्रॉन हो जाएं गोल्डन ब्रॉन होनी के बाद हम इने निकाल लेंगे पकोड़े रेडी हो चुके हैं देखें कितना अच्छा अच्छा आया है अब हम इने निकाल लेते हैं इसी तरह हम बाकी के जुरेगे हैं उन्हें बनाते हैं उसके बाद हम इने डिशोट कर लेते हैं देखें कितने जबर्दस मज़े के बने हैं बहुत ही मैज़ेदार क्रिस्पी मिक्स वेजिटेबल पकोड़े रेडी हैं